नमस्कार, SPN9NEWS में आप सभी का स्वागत है। एक बार फिर से मैं हाजिर हूं और आज बात करेंगे उस सीट की जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। वैसे तो लोकसभा चुनाव में तमाम सीटों का बहुत महत्व है, लेकिन संत कबीर नगर एक ऐसा सीट है जहां पर कि उहापोह की स्थिति बनी हुई है। आखिर कौन मारेगा बाजी? तमाम सीटों पर जो विपक्ष है और पक्ष है वहां पर अपनी अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं और इसी तरीके से वो चुनावी मैदान में हैं और जमकर यहाँ पर आरोपों का दौर भी चला है और इसके अलावा जूते भी चले हैं। आखिर क्या कुछ हुआ है, इस पे ज़्यादा जानकारी के साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन जी। अमन जी, बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। संत कबीर नगर बहुत अहम है, संत कबीर नगर को आप किस तरीके से देखते हैं?
बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, जैसे संत कबीर नगर की आप बात कर रहे हैं, संत कबीर वाकई अपने आप में बहुत बड़ा नाम है और तकरीबन उनको मानने वाले इस, इस दुनिया की मैं अगर बात करें लोगों के ढाई करोड़ से ज़्यादा हैं और मगहर में लोग हमेशा आते हैं उनकी दर्शन करने के लिए और यहाँ पर समय बिताने के लिए।
हम्म।
तो एक बड़ी मतलब दार्शनिक सी जगह है और बड़ा मतलब खूबसूरत सा एक माहौल है वहाँ पर। लेकिन चुनावी माहौल की अब बात करें तो चुनावी माहौल एकदम अलग रंग लिए हुए।
जी।
हालांकि ये एक अच्छी बात है कि यहाँ पर <coughs> दूसरे प्रदेश के दूसरे ज़िलों की तरह यहाँ पर हिंदू मुस्लिम का कोई मसला ज़्यादा पनपता नहीं है, क्योंकि कबीर ना हिंदुओं के हैं ना मुस्लिमों के हैं, वो सबके हैं, ये लोग मानते हैं।
हम्म।
इसीलिए यहाँ पर इस भूमि पर ज़्यादा इस तरह की बातें नज़र नहीं आती। लेकिन हाँ, जब शरद त्रिपाठी अपने एमएलए के ऊपर, जो सांसद हैं वहाँ के शरद त्रिपाठी, वो जब अपने एमएलए के ऊपर चप्पलों की बारिश करते हैं, जूते बरसाते हैं, तब ज़रूर एक तकलीफ़ होती है कि जिनको शिष्टाचार के नाम पर बाहर कहा जाता है वो ख़राब कर रहे हैं।
संत कबीर नगर की छवि को खराब कर रहे हैं,
ऐसे में बिल्कुल बीजेपी ने भी, मैं कहूँगा अच्छी चीज़ ये है कि बीजेपी ने भी इस चीज़ को समझा और उनका टिकट वहाँ से काट दिया। और ये इस बार एक नए प्रत्याशी से रूबरू हो रहे हैं संत कबीर के जनता, क्योंकि प्रवीण निषाद की यहाँ पर एंट्री हुई है।
हम्म।
प्रवीण निषाद वही हैं जो 2018 में गोरखपुर से चुनाव लड़े थे और गोरखपुर का जो गोरखपुर का जो तिलिस्म था योगी आदित्यनाथ का, उसको तोड़ने में कामयाब रहे थे।
जी।
लेकिन देखिए वक्त फिर करवट लेता है और निषाद फिर बीजेपी के <coughs> पक्ष में आके खड़े हो जाते हैं।
जी।
ये वही निषाद हैं जो प्रवीण निषाद हैं जो बीजेपी के खिलाफ लड़ते हैं, चुनाव जीतते हैं।
जी।
लेकिन 2019 में जब अब अब जो है प्रत्याशियों की सूची आने वाली होती है, उससे कुछ ही दिन पहले अपना पाला बदलते हैं और परिवार समेत वो कहीं ना कहीं बीजेपी के पक्ष में चले जाते हैं।
बिल्कुल।
और महत्वपूर्ण बात ये भी देखने को मिलती है कि जिस गोरखपुर से उनको जीत मिली थी वो वहाँ चुनाव नहीं लड़ते, वहाँ और वहाँ से चुनाव लड़ते हैं बीजेपी के लिए रवि किशन।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये एक बड़ा अनोखा सा मिश्रण देखने को मिल रहा है। लेकिन हाँ, संत कबीर नगर एक बड़ी अलग तरह की जगह है, बड़ी अलग तरह का माहौल है। यहाँ पर जाति के नाम पर आप ज़्यादा अड़ंगे, ज़्यादा तिफरकेबाजी नहीं कर सकते। आपको मुद्दों पे बात करनी पड़ेगी, आपको ज़मीनी स्तर पे जुड़े हुए लोगों से बात करनी पड़ेगी, आपको ये बताना पड़ेगा कि आखिर <coughs> आप विकास में क्या करवाना करवाने वाले हैं, आपके मुद्दे क्या क्या, इन सब चीज़ों की कहीं ना कहीं बात होगी और होनी भी चाहिए, क्योंकि अब देश की कम से कम ये मांग है।
हम्म। तो देश तो लगातार चाहता है कि विकास हो और जब तक देश का जो मुद्दे हैं देश में और जो देश के जो राज्य हैं उनके जो मुद्दे हैं वो विकसित नहीं होंगे तब तक हमारा राज्य आगे विकसित नहीं हो पाएगा।
जी।
तो वहाँ पे मुद्दों की अगर हम बात करें, कौन-कौन से ऐसे अहम मुद्दे हैं जिसको लेकर वहाँ के जो युवा हैं काफ़ी परेशान हैं?
देखिए, हमेशा से रोज़गार एक मुद्दा बना रहा है देश में पूरे कि रोज़गार लिखे पढ़े लोग बेरोज़गार घूम रहे हैं, डिग्रियाँ हाथों में हैं उनके पास कोई रोज़गार नहीं है, गवर्नमेंट जॉब बहुत कम है। अगर घरों से बाहर निकलते हैं तब भी उनके लिए बहुत कठिनाइयाँ हैं, क्योंकि बाहर निकलने का मतलब अब आप जब दूसरे शहरों में जॉब के लिए पलायन करते हैं, जाते हैं, तो वहाँ रहना, वहाँ खाना पीना, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा महंगी होती हैं, उसको आप अफोर्ड नहीं कर सकते।
हम्म।
यानी कि रोज़गार प्राथमिकता है युवाओं के लिए, अगर वो उनको घर बैठे मुहैया हो सके या उनके आसपास के इलाकों में मुहैया हो सके तो एक <coughs> अच्छा सा माहौल बनता है। लेकिन हाँ, देखिए लगातार यही चीज़ कही जा रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर इस सीट की बात करें तो त्रिकोणीय मुकाबला कहने का बनता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस ये कहती हुई नजर आ रही है कि भाई हम जो है बीजेपी के वोट काटेंगे, और प्रियंका गांधी लगातार इस बात को कहती रही हैं कि बीजेपी के, के वोट काटने हम लोग यहाँ पर आए हैं।
हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं है कि जब आप तलवार चलती है तो अपना प्रयास सबको काटती है, जब आपका प्रत्याशी वहाँ खड़ा होता है तो जाहिर बात है वो आपके वोट भी तो जो आपके हिस्सा है वो तो आ ही रहे हैं, लेकिन जो आपके पक्ष के लोग हैं उनके वोट भी कहीं ना कहीं काटेगा। अगर आपको इतना ही लोगों से मोहब्बत थी, इतना ही कांग्रेस को लोगों से लगाव है जो विरोधी दल हैं बीजेपी की, तो शायद वो वहाँ से प्रत्याशी खड़ा नहीं करते।
हम्म।
लेकिन अगर, अगर नाम देखें आप, बालचंद्र यादव को वहाँ से उतारा परवेज़ खान की जगह, तो यानी कि एक अलग सा माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है कि वो समीकरण है वो अलग से बनते हुए नजर आ रहे हैं। और ये कहने के दिखा रहा है कि संत कबीर नगर का जो चुनाव है वो इतना आसान नहीं होने वाला। बारह तारीख को इलेक्शन वहाँ पर भी है, बारह मई को छठे उसमें फेज में चरण में चुनाव है।
छठे चरण में।
तो ऐसे में दिलचस्प हो गया है मुकाबला संत कबीर नगर का। पहले बड़ा आसान माना जा रहा था, लेकिन शरद त्रिपाठी वाला जैसा मामला सामने आया उसके बाद लगातार आलोचना हुई इसको लेकर, बाकायदा मीडिया में खासा इसको लेकर विरोध दर्ज भी कराया गया कि एक सांसद जिसको खुद <coughs> मोदी जी मंच से खड़े होकर बोलते हैं कि आप बहुत सौम्य हैं, आपके अंदर शिष्टाचार है, आप मतलब जिस ज़मीन से आते हैं वहाँ पर उस ज़मीन का क्या कहना, वो हमें सबको शांति से जीना सिखाती, तमाम तरह की बातें। लेकिन वही अपना धैर्य खोते हैं और अपने एमएलए के ऊपर इस तरह से बर्ताव करते हुए नजर आते हैं।
जी।
और ये चीज़ों को देखते हुए माना जा रहा था, ऐसा लगभग लगभग तय था कि शायद शरद त्रिपाठी इस चुनाव में नज़र ना आए, लेकिन उनके पिताजी को देवरिया से टिकट देकर कहीं ना कहीं बीजेपी ने उनको राहत देने की कोशिश की है। लेकिन हाँ, संत नगर कबीर नगर का चुनाव उतना आसान होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है कि जितना आसान हम समझ पा रहे थे या सपा समझ पा रही थी, क्योंकि सपा बसपा गठबंधन समझ पा रहा था, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस भी कहने कि उनके वोट काटती हुई नजर आ रही है।
जी। वोटों के ध्रुवीकरण की आप बात कह रहे थे, वोट बट जाने की बात आप कह रहे थे कि हो सकता है कि बढ़ सकता है।
<coughs> जी बिल्कुल।
कांग्रेस को जिस तरीके से आनन फानन में तुरंत से प्रत्याशी खड़ा करना पड़ा है और बीजेपी के साथ भी कुछ इसी तरीके की तस्वीरें निकलकर सामने आई हैं, ऐसे में दोनों दलों को कितना घाटा हो सकता है?
जी। जी जी। देखिए बिल्कुल, अ, निषाद की अगर मैं बात पहले ही बात कर रहा था, प्रवीण निषाद अगर गोरखपुर से चुनाव लड़ते तो ज़्यादा फ़ायदे में वो रहते, क्योंकि निषादों की संख्या बहुत ज़्यादा है गोरखपुर के ब-, वो चुनावी क्षेत्र की अगर बात करते हैं तो उसमें, लेकिन उनको वहाँ से हटाकर लेके आया गया, अ, संत कबीर नगर, और वहाँ से, अ, गोरखपुर की अगर बात करें तो रवि किशन को चुनावी मैदान में उतारा गया है, जो, अ, ब-, पहले कांग्रेस में थे, ब-, चुनाव लड़ चुके थे और जी जी बिल्कुल।
जी। बिल्कुल ब्लैंक और बिल्कुल मतलब वो बीजेपी के लिए उतने ज़्यादा सफिशिएंट नहीं थे, लेकिन बीजेपी ने वहां पर उन्हें उतार दिया।
हाँ।
बीजेपी की अगर हम तमाम सीटों की बात कर लें तो आप कहीं से भी देख लें, चाहे वो बिहार की बात हो या कहीं भी, इस बार जहां भी सिटिंग जो थे उन्हें हटा के दूसरी जगह पे रख दिया गया है।
जी। देखिए, छिहत्तर सतहत्तर के लगभग का आंकड़ा है कि जब बीजेपी ने मौजूदा सांसदों के टिकट काटे हैं और तमाम मंत्री ऐसे, इसकी आलोचना भी हो रही है कि तमाम मंत्री ऐसे चुनाव मैदान में नजर नहीं आ रहे हैं और, और नज़र कौन आ रहा है, गौतम गंभीर नजर आ रहा है, नज़र कौन आ रहा है, हेमा मालिनी नजर आ रही है, नज़र कौन आ रहा है, सनी देओल नजर आ रहा है, यानी कि वो चेहरे जो अब तक बिल्कुल अलग थे सियासत से, हालांकि हेमा का नाम इसमें हटा दे तो ये लोग ऐसे थे जो नए थे और नए आते ही इन्होंने एंट्री की और तुरंत टिकट दे दिया गया।
हम्म। हम्म। राजनीति से बिल्कुल अलग थे।
तो ये सवालों के घेरे में ज़रूर है कि ऐसे नए लोगों को आप टिकट क्यों देते हैं। रवि किशन ने आखिर गोरखपुर में क्या किया है जो आपने उनको टिकट, इसको कोई बात नहीं, हालांकि ये सिर्फ बीजेपी की बात नहीं, कांग्रेस की भी कहीं ना कहीं यही बात है कि जिन लोगों को आप टिकट दे रहे हैं क्या उन्होंने अपने क्षेत्र में कोई काम किया है, इसको सोचने वाला कोई है? मेरे ख्याल से कोई नहीं है। तो ये ज़रूरी होना चाहिए कि मान लीजिए निरहुआ अगर आजमगढ़ से चुनाव लड़ रहे हैं तो उन्होंने आजमगढ़ के लिए इससे पहले क्या किया है, क्या चार पाँच साल उन्होंने तैयारी की इलेक्शन की, क्या लोगों से मिले, या <coughs> बस अपनी प्रसिद्धि अपनी लोकप्रियता के दम पर वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं। रवि किशन इससे पहले कभी गोरखपुर में आपको नजर आए, क्या लोगों की सेवा करते हुए नजर आए? यानी कि आप सिर्फ अपने नाम की वजह से, यानी आप रवि किशन हैं, आप गौतम गंभीर हैं, आप सनी देओल हैं, आप जो भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपने नाम को भुनाने के लिए आप पॉलिटिक्स में आते हैं छः दिन पहले और छः दिन बाद आपको टिकट मिल जाता है।
जी।
तो ये थोड़ा सा देखने वाली बात है कि राजनीतिक पार्टियां का आखिर रुख क्या है, किस तरह टिकट का आवंटन होता है और जिन क्षेत्रों से आप उनको उतार रहे हो लोग कितना उनके बारे में जानते हैं और कितना उनको पसंद करते हैं।
हम्म। तो इस बार इस चुनावी मैदान में सब कुछ साफ हो जाएगा कि लोग कितना इन्हें पसंद करते हैं, क्योंकि लोगों की अगर हम बात करें तो लोगों के सामने तमाम मुद्दे अभी भी मोबाइल खड़े हैं, चाहे वो बात रोजगार की हो या फिर शिक्षा की हो।
जी। जी।
बेहतर शिक्षा की लगातार बात की जा रही है। यूपी में अक्सर देखा जाता था कि वहाँ पर सबसे अच्छी व्यवस्था होती थी, लेकिन कई दफ़ा ऐसा भी हो गया कि यूपी की जो शिक्षा व्यवस्था है वो ध्वस्त होती नजर आई। ग्रामीण इलाकों की अगर हम बात कर लें तो वहाँ पर बेहतर शिक्षा नहीं है, कागजों पर स्कूल है, लेकिन रियल में अगर आप जाएं तो वहाँ पर आपको स्कूल नहीं मिलता है।
जी।
ऐसे ही कुछ और व्यवस्था, आंगनबाड़ी की जो व्यवस्था की गई है तो उनमें अगर जब खाना मिलता है तो वो बेहतर नहीं होती है, रसोइया बहुत सारी गलतियां कर, ये जो तमाम चीज़ें हैं छोटे-छोटे स्तर पर जो चीज़ें हैं वो वो तमाम मुद्दे मुंह बाए खड़े हैं, लेकिन मुद्दों की बात तो कोई कर ही नहीं रहा।
जी। जी देखिए, फिर पूर्वांचल की अगर आप बात करें तो जब मनोज तिवारी दिल्ली से चुनाव जीते तो लगा ये कि भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए बहुत कुछ करेंगे वो। उन्होंने खुद कहा भी कि मैं चाहता हूँ कि पटना में फिल्म सिटी होनी चाहिए और तमाम भोजपुरी फिल्मों का विकास होना चाहिए, लेकिन वो सब कागज़ों में सिमट के रह गए। आज पाँच साल के बाद मेरे ख्याल से मनोज तिवारी के मुख से आपने एक शब्द सुना उसको लेकर।
जी।
तो ये चीज़ें हैं कि आप जब आते हो तो लोग आपसे उम्मीद भी करते हैं कि आप ऐसा कुछ करके दिखाइए, लेकिन जब ज़मीनी स्तर वो चीज़ नहीं होती तो मेरे ख्याल से आपको तमाम तरह धर्म के नाम पर, तमाम तरह लोगों के मुँह पर जो चांटे लगते हैं उसको मजाक बनाकर आप वोट हासिल करना चाहते हो। लेकिन देखिए जनता बहुत समझदार है, अब वो जनता पहले वाली नहीं रही कि आप कुछ भी भाषण करके उनको वोट हासिल कर लेंगे। अब लोग काम चाहते हैं और अगर आप सिर्फ नाम के सहारे अगर जाना चाहते हो तो मेरे ख्याल से ये आपका ब- बचकानी हरकत हो सकती है, बचकाना काम हो सकता है, क्योंकि अब आपको वो समय आ गया है, काम बताना पड़ेगा, काम के जो मुद्दे लोगों के सामने रखने पड़ेंगे।
जी।
आप सिर्फ रवि किशन के नाम पर, निरहुआ के नाम पर, गौतम गंभीर के नाम पर आप वोट नहीं ले सकते।
हम्म। संत कबीर नगर में फिलहाल अ, कैसा है संत कबीर अ, का मूड, हम ये बताने की कोशिश कर रहे थे।
जी। जी।
संत कबर कबीर नगर जो है वो अपने आप में बहुत ही अहम है और वहाँ पर कैसे माहौल ख़राब हुई और माहौल को क्या ठीक अ, कर पाने में ये लोग जो लोग चुनावी मैदान में खड़े हैं वाकई में सार्थक हो पाएंगे?
देखिए जी। देखिए बिल्कुल त्रिकोणीय मुकाबला है, बड़ा दिलचस्प मुकाबला है। ऐसे में देखने वाली बात यही होगी कि मतदाता किसके पक्ष में जाते हैं, कुछ कहा नहीं जा सकता संत कबीर नगर सीट के बारे में, लेकिन हाँ दिलचस्प होता जा रहा है, ये ज़रूर देखने को मिल रहा है। बारह तारीख को चुनाव है, तेईस मई को साफ हो जाएगा कि आखिर संत कबीर नगर की जनता ने किसको अपना बाप जो है सर अपना जो चुना है अपना सांसद, और किस तरह से वो उनकी बात को संसद में उठाते हैं, ये देखना आगे की बात है।
जी।
लेकिन हाँ फिलहाल जिस तरह का माहौल संत कबीर नगर में नजर आ रहा है वो बेहद खुशनुमा माहौल है। कोई वहाँ पर जात पात की बात नहीं हो रही है, कोई मजहबी समीकरण बनते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। और मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही हो समूचे देश में, जहाँ पर सिर्फ काम की बात हो, विकास की बात हो, तब हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे और देश बाकी तरक्की करेगा।
हम्म। बहुत शुक्रिया अमन तमाम जानकारियों के लिए। तो संत कबीर नगर का हाल हमने आपको बताया और इसी तरीके से आप जिस भी जगह की बात जानना चाहते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में लिख दें और हम आपके सुझाव पर अमल करेंगे, अपने कार्यक्रम में शामिल करेंगे, उस जगह की पूरी जानकारी आपको देंगे। बस आप हमारी तमाम खबरों को देखने के लिए बेल आइकन दबाते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।